मिली जानकारी के मुताबिक नेफेड के additional MD Shri S K Singh ने थाईलैंड में 18 से 20 जनवरी को आयोजित हुए एक समिट में कहा है कि इस बार sarson की फसल काफ़ी अच्छी है और इसलिए इसके उत्पादन में बढ़ोतरी होने के आसार हैं। नई फसल की कटाई तैयारी के पीक सीजन में जब मंडियों में आवक तेजी से बढ़ेगी तब sarson का भाव घट सकता है। इसे देखते हुए नेफेड द्वारा भारी मात्रा में इसकी खरीद की तैयारी की जा रही है। वर्ष 2023 के रबी मार्केटिंग सीजन के दौरान नेफेड एजेंसी द्वारा किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP पर लगभग 12 लाख टन sarson की खरीद की गई। अब इस स्टॉक की बिक्री जारी है। sarson का थोक mandi bhav न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे चल रहा है। श्री सिंह के अनुसार यदि आवश्यकता पड़ी तो किसानों के हितों की रक्षा एवं उसके फायदे के लिए नेफेड द्वारा इस वर्ष 25 लाख टन तक sarson की खरीद की जा सकती है। Bureau report, Market Times TV.